दोस्तों बॉलीवुट का सूपर किंग डांसर मिधुन चाकरवर्थी ये का ऐसा नाम है जो हर एक की जुबान में आज भी रहता है और आज भी लोग मिधुन चाकरवर्थी को बहुत प्यार करते हैं लेकिन मुथन चाकरवर्ती ने अपने करियर में किस तरीके का संघर्ष किया है ये किसी से चिपी बात नहीं है और सबको पता है लेकिन मुथन चाकरवर्ती कि जब सफलता सामने आई थी उस सफलता को पकड़ कर बहुत से लोगों ने अपने आपको उपर उठाया है और दोखा किया और उनकी मुलाकाते आज हो जाती है पर दिल में जो दर्द है वो कभी भी मिट नहीं सकता है और इसमें सबसे पहला नाम आएगा श्रीदेवी का स्रीदेवी और मिधुन चक्रवर्ती का जो सिलसिला था वो जाग उठा इंसान के श्रेक पर हुआ था जब फिल्म जाग उठा इंसान आई थी उस समय मिधुन चक्रवर्ती और स्रीदेवी का प्यार परवान चड़ा वहाँ पर उनकी महबत हुई हाला कि मिधुन चक्रवर्त में इनकी प्रेम कहानी खतम हो गई और दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए और दोनों ने एक दूसरे से lifetime बात नहीं की मितुन चक्रवर्ति तो इतना खफा हो गए कि उनकी यानि कि स्रीदेवी की अंतिम यात्रा में भी शामिल नहीं हुए थे मितुन चक्रवर्ति का दूसरे नाम जुड़ा जाता है एक्ट्रेस हेमा मालिनी के साथ हेमा मालिनी के साथ मितुन चक्रवर्ति का 36 का आकला रहा है हाला कि धर्मिंदर साथ मितुन चक्रवर्ति की दोस्ती और प्यार हमेशा से बरकरार है कि मितुन चक्रवर्ति धर्मिंदर स वह सायद ही कभी मिटपाएगा और इसलिए आज मिथुन्दा खवा रहते हैं मज़ी से वही अगर तीसरा नाम मिथुन चक्रवर्ति के साथ माधुरु दिक्षित को कहा जाता है कि मथुन चक्रवर्ति का पूरा हाथ रहा है उठाने में लेकिन माधुरु ने ही मिथुन्दा को धोखा दिया और उनके साथ को छोड़ कर दूसरे फिल्मे करने लेगी मिथुन चक्रवर्ति ने अपने फिल्मे करे के सुरुआत माधुरु का बहुत सपोर्ट किया था और उन्हें एक सूपर इस्टार एक्टरस कराने में मिथुन चक्रवर्ति का बहुत बढ़ा हाथ लेकिन कहा जाता है कि माधर्य दौसरे ने ही मिथुन के साथ छोड़ दिया और उनके साथ फिल्मे ना करने के साथ कसम खाली और इसी वजे से मिथुन दा इन से लाइफ्टवर्ता खाफा रहे कब भरी का दर्द पता नहीं है आप बताना कोमेंट में